सूरत शहर में बेटे की आंख में लालमिर्च का पाउडर डाल के 15 लाख रुपए की कार लूटने के आरोप में दो लोगों को गिरफ्तार किया गया है। पुलिस ने दो लोगों को गिरफ्तार किया है, जिनमें से एक सूरत में सिटीलाइट रोड पर साइंस सेंटर के पास एक वैगनआर की लूट में शामिल था और दूसरे ने उससे 15 लाख रुपए लूट लिए। आरोपी के पास से कुल 6.86 लाख रुपए नकद और जेवरात बरामद किए गए हैं। डीसीबी की गिरफ्तार में आया आरोपी साड़ी की दलाली करता मिला था। फिलहाल आगे की जांच चल रही है। डीसीबी पुलिस ने बताया को गिरफ्तार आरोपियों से पूछताछ में खुलासा हुआ है कि देवेंद्र उर्फ बंटी शर्मा का भाई पशुपति मार्केट में मुकेश भाई राठी नाम के एक व्यापारी की दुकान पर काम करता था। मुकेश भाई राठी ने एक अन्य व्यापारी पशुपति मार्केट में एक दुकान खरीदी थी। केले की राशि दी गई। शेष राशि का भुगतान एक माह बाद नकद के अंदर में किया जाना था। मुकेश राठी के दुकान में विक्रेता को यह राशि देने के बाद व्यापारी राशि लेकर घर चला गया था। देवेंद्र के भाई ने देवेंद्र को फोन कर व्यापारी के बाजार से फोन पर जानकारी दी तो पैसे लेकर जा रहे व्यापारी की कार सड़क पर रुक दी गई और उसे नकदी लूटने की योजना बनाई गई।